चलो ये कहता है, अब देखो 2021 में ही आया है और ये बेसिकली फोर्स दिया हुआ है। फोर्स ये ये कौन सा इक्वेशन है, फोर्स ऑन ए चार्ज पार्टिकल। अगर एक charge particle, positive charge particle magnetic field में मूव करता है तो उसका एक इक्वेशन, वेक्टर इक्वेशन दिया हुआ है और उस वेक्टर इक्वेशन को हम ऐसे भी लिख सकते हैं, ठीक है, आराम से, बड़े आराम से, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। तो अगर कहता है चार्ज की वैल्यू वन कूलम है और वेलोसिटी वेक्टर इतना है और मैग्नेटिक फोर्स इतना है, तो complete expression for magnetic field, तो मैग्नेटिक फील्ड कितना होगा। अब देखो यार, यहाँ पे जो मैग्नेटिक फील्ड है वो आई जे के थ्री डायमेंशनल स्पेस में डिस्ट्रीब्यूट है, X axis, Y axis, Z axis, जो वेलोसिटी वेक्टर, उसमें हमने ले जाके एक चार्ज पार्टिकल छोड़ दिया, ठीक है। तो उस चार्ज पार्टिकल पे वेलोसिटी दिया हुआ वेक्टर के फॉर्म में, फोर्स दिया हुआ है, तो मैग्नेटिक फील्ड की वैल्यू निकालनी है। तो ये जो क्वेश्चन है बेसिकली है तो मैग्नेटिक इफेक्ट ऑफ करंट का, पर कॉन्सेप्ट क्या है, कॉन्सेप्ट वेक्टर का है। वेक्टर के पास बहुत पावर है, तो वेक्टर जो है इसको सही सही एक्सप्लेन करेगा। पहले इस इक्वेशन को हम समझते हैं कि ये इक्वेशन होता क्या, force is equal to magnitude में Q V B sine theta. ये क्या होता है, कोई charge particle magnetic field B में मूव कर रहा है, अगर ये चार्ज पार्टिकल क्यू है, पॉजिटिव चार्ज पार्टिकल, और वो मैग्नेटिक फील्ड बी में थीटा डिग्री पर मूव कर रहा है, तो उस पर लगने वाले फोर्स की मैग्नीट्यूड है, force Q V B sine theta का मैग्नीट्यूड है, ठीक है। चलो, तो वेक्टर फॉर्म में अगर मैं इसको लिखता हूं तो ये इक्वेशन वेक्टर फॉर्म में जो होता है वो F vector is equal to Q V cross B के इक्वल होता है, क्रॉस प्रोडक्ट ऑफ वेक्टर है। अब बस इतनी सी बात, ये इक्वेशन बहुत इंपॉर्टेंट है इधर यार, मैग्नेटिक इफेक्ट ऑफ करंट में पॉजिटिव चार्ज में निगेटिव होगा तो यहाँ माइनस आ जाएगा, इलेक्ट्रॉन्स होगा तो ये इक्वेशन बदल जाएगा, इलेक्ट्रॉन्स के केस में minus Q negative charge V cross B के फॉर्म में दिखेगा, मतलब जो पॉजिटिव के लिए फोर्स आ रहा था उसके अपोजिट फोर्स आ जाएगा, ठीक है। वो निगेटिव चार्ज पार्टिकल है, positive charge particle magnetic field में मैग्नीट्यूड है, वेक्टर है, ठीक है। अब इस इक्वेशन को कुछ नई नई बात तो है नहीं, ठीक है, इस इक्वेशन में कुछ नया बात नहीं है। इस इक्वेशन में वेक्टर जो क्रॉस प्रोडक्ट अच्छे से आता है उनको ये बात पता होगा कि ये जो वेलोसिटी वेक्टर है वो ऑलवेज परपेंडिकुलर होगा फोर्स वेक्टर के, ऑलवेज परपेंडिकुलर होगा। इसका मतलब ये हुआ कि जो परपेंडिकुलर है v dot F always zero होगा। इस पे डायरेक्ट क्वेश्चन आ चुके हैं, ठीक है। अगर इक्वेशन लिखा हुआ है, आपने पढ़ा है कि vector r is equal to A cross B, Vector R is equal to A cross B, R एक वेक्टर है ए क्रॉस बी के, तो ये जो है या सी वेक्टर, जो वेक्टर आर है ए और बी के हमेशा परपेंडिकुलर होता है, तो इसमें जो बी वेक्टर है वो हमेशा परपेंडिकुलर होगा ऑलवेज एफ वेक्टर के। इसका मतलब ये हुआ कि B dot F is equal to zero. ये मैं इसलिए एक्सप्लेन कर रहा हूँ कि बहुत सारे ये यार ऑनलाइन क्लास, ये ऑनलाइन क्लास है ऑनलाइन, तो इसमें बहुत सबसे कमज़ोर बच्चे को भी समझ में आए, इसमें कोशिश करता हूँ। तो ये जो चीज़ है वो ऑलवेज होगा, ये ऑलवेज होगा, ऐसा कोई फिजिक्स में इक्वेशन लिखा हुआ है तो ये ऑलवेज होगा कि ए डॉट आर जीरो होगा और बी डॉट आर हमेशा जीरो होगा ऑलवेज। और साथ साथ ये दोनों वेक्टर, ये दोनों वेक्टर उस प्लेन के परपेंड, ये दोनों वेक्टर, ये जो वेक्टर है ये एफ ऑलवेज परपेंडिकुलर होता है उस प्लेन के जिसमें ए एंड बी रहते हैं। तो ए एंड बी रहते हैं, इसका मतलब ये हुआ कि अगर आ, तुम इसको थ्री डी व्यू देखोगे यहाँ पे, तो अगर यहाँ पे देख लो, आ, अगर मान लो फोर्स इज इक्वल टू, इधर यहाँ से हम आपको बेहतर तरीके से समझा सकते हैं, तो force F is equal to Q V cross B, पहले इसको समझ लो, पूरी मैग्नेटिज्म में काम आएगा। तो फोर्स, अगर चार्ज पार्टिकल की ये बुक है, इसके प्लेन में वेलोसिटी वेक्टर इधर है, तो v क्रॉस बी, और ये मैग्नेटिक फील्ड इधर है इसके प्लेन में, और ये थीटा डिग्री है, तो b क्रॉस बी करोगे, दाहिने हाथ को लेना भाई, ठीक है, b क्रॉस बी, तो b क्रॉस बी अगर प्लेन करो तो इस प्लेन के परपेंडिकुलर आएगा एफ वेक्टर, ये वाला वेक्टर एफ। तो देखो सिंपल सी बात है, यहाँ से आपको थ्री डी विजुअलाइज हो रहा होगा कि जो एफ वेक्टर आ रहा है, ये वाला वेक्टर, वो बी के तो परपेंडिकुलर होगा ही, बी के परपेंडिकुलर होगा ही, साथ साथ उस प्लेन के परपेंडिकुलर होगा जिसमें ये दोनों रहते हैं, ए और बी का जो घर है, ठीक है, मतलब बुक के प्लेन के परपेंडिकुलर होगा, समझ रहे हो ना। अगर मान लो मतलब ऐसे मैं आपको समझाऊं कि जैसे ये बुक है और इस बुक में अगर दो वेक्टर हैं ए एंड बी या जो भी है वी एंड क्यू, तो जो एफ वेक्टर है वो इस बुक के प्लेन के परपेंडिकुलर या तो ऊपर आएगा या तो नीचे आएगा। बात समझ में आ रही है? ये समझना बहुत ज्यादा जरूरी है। तो इसका मतलब ये हुआ कि यही वाला कॉन्सेप्ट मैं लगा दूं, ये वाला कॉन्सेप्ट लगा दूं कि अगर एफ डॉट बी अगर जीरो हो गया, एफ डॉट बी, देखो बी और बी और बी आपस में परपेंडिकुलर हो भी सकते हैं, नहीं भी हो सकते हैं, वो तो थीटा डिसाइड करेगा ना भाई, वो ये थीटा डिसाइड करेगा कि बी और बी आपस में परपेंडिकुलर होंगे या नहीं होंगे, इनके बीच का एंगल डिसाइड करेगा, ठीक है। बट ये इसका मतलब ये हुआ कि इसका आ, मतलब बी डॉट बी या तो जीरो होगा या तो जीरो के नहीं इक्वल होगा, तो इनमें कुछ कहा नहीं जा सकता, वो थीटा डिसाइड करेगा, तो उसकी बात छोड़ देते हैं। बट ये तो हंड्रेड परसेंट श्योर है कि फोर्स और मैग्नेटिक फील्ड का डॉट प्रोडक्ट जीरो होगा। अब यही कॉन्सेप्ट यहाँ लगा देते हैं। मैं इतना सारा कार्यक्रम आपको समझाने के लिए कर रहा हूँ, ठीक है।
तो इसका मतलब ये हुआ कि अगर यहाँ से मैं इसका डॉट प्रोडक्ट लूँ, अब चलो एफ है और ये मैं, अब सबको पता है कि ये मैग्नेटिक फील्ड है, ये मैग्नेटिक फील्ड है, ये भी मैग्नेटिक फील्ड है भी, तो डॉट प्रोडक्ट लो तो बी डॉट एफ पहले वाले ऑप्शन के साथ, चारों ऑप्शन के साथ मैच कराओ, देखो किसका जीरो आता है। तो फर्स्ट ऑप्शन में अगर देखोगे तो डॉट प्रोडक्ट कैसे लेते हैं यार, आई का आई, जे का जे, के का के, ठीक है। तो यहाँ से अगर मैं डॉट प्रोडक्ट कंसीडर करता हूँ तो इसका डॉट इसके साथ आई का आई लोगे तो माइनस थर्टी टू और माइनस आठ दूना एक सौ बीस प्लस माइनस बारह छः के बहत्तर इज इक्वल टू जीरो, ठीक है। आई का आई, जे का जे, के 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 आ, <clears throat> तो ये कभी जीरो आई नहीं रहा, मतलब फर्स्ट ऑप्शन गलत है, ठीक है। सेकेंड ऑप्शन के साथ इसका और इसका डॉट लो, डॉट लेने सबको आता होगा, आई का आई, जे का जे, के का के कर लेते हैं, ठीक है। तो सिक्स और फोर का मल्टीप्लाई कर दो, माइनस छः चौके चौबीस और माइनस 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 प्लस एक सौ बीस और ये माइनस और ये प्लस, तो माइनस और बारह बटे छियानवे, ninety six equal to zero देख लेते हैं ये। तो वन ट्वेंटी फोर और ट्वेंटी फोर में ट्वेंटी फोर माइनस करोगे तो प्लस नाइन्टी सिक्स और minus ninety six equal to zero, कुल मिला के जीरो आ गया। मतलब ये हुआ कि बी ऑप्शन सही है, बाकी के साथ देख लो करके जीरो नहीं आएगा, it is the wasting of time. तो इसका और इसका डॉट जीरो आ गया, मतलब बी ऑप्शन सही है।